स्वभाविकृते जरे राजनीतीनी वात आवे तो अत्यारे सउथी पहला याद आवे महरास्टर के जयां गल माह्भारत हयुसे पवार परिवार नी अंदर काका भत्रीजा साम साम进 आवी रहाचे अने अवे प्रमुख पदे थी शरद पवार ने हटाबवानो अजित पवार जूथे निर्णाई करयो छे अजित पवार ने एंसीपी ना राष्ट्रिय अध्यक्ष जाहर करी देवामा आवया छे अजित पवार जूथे चुटिनी पंचमा आब आबते अर्जी पन आपी जे अजित पवार ने एंसीपी ना राष्ट्रिय अध्यक्ष जाहर करवामा आवया छे अने अत्यारे काका ने भत्रीजानु जूथ बन्ने अप एक बीजानी सामे पड़या छे अने बन्नेनु अत्यारे शक्ती प्रदर्शन देखाई रहुचे अजित पवार नो जूथ एक चू करता वदू दारा सब्व्यों हवानू दावो थही रहो छे बिजी बाजू शरत पवार जूत पासे चाउथी वधारे धारा सब्व्यों यले शू आ एनसीपी हवे शरत पवार ना हाथ माधी सरकी रही छे सीधो सवाल शिवसे नावाली जत्यारे एंसीपी नी अंदर था रही चे सवाल था वो स्वाभाविक चे अजये पासे दी विगतवार जानी अजये अज महाराष्ट की राजनिती में महतपूर दिध्धा के कुई पूरे देश के सामने ये आना था कि जो एंसेपी में बिसफोर्ट हुआ है जो अलग अलग जो गुट सामने दिखाई दे रहे थे उसमें कौन सा घटक जो है वो तगड़ा दिखाई दे रहे या किसके पास विधायकों का समर्थन जादा है दोनों दलों के साथ अगर खास करके बात करें तो शरत पावार और अजीत पावार जो के भतीजे है दोनों की तरप से दावा किया गया था कि उनके पास विधायकों के संक्या जादा है इसलिए सकती प्रदर्शन करके यह दिखाना चाहते थे कि असली एंसे पी क्योन लेकिन आज के प्रदर्शन में देखने में यही आया कि अजीत पावार की तरफ से जो कारकरम किया गया था उसमें 30 से जादा विधायकों के समर्थन का दावा किया गया और कहा गया कि जादा संख्या में जो विधायक हैं यहां पे पहुंचे वे हैं यहां तक ये अपने स्पीच में अजीत पौष की तरफ से कहा गया कि कुछ लोग अस्वस्त है ये संख्या 40 के पार जा सकती है वहीं पर अजित पवार की तरफ से कई सारे तंज भी शरत पवार के ऊपर कहा किया गया और ये भी बताया गया कि किस तरह से सुपया सुले को अध्यक्ष बनाया गया और अभी भी पार्टी पे जो कमान है वो शरत पवार की है जबकि उनकी उम्र 83 साल की हो चुकी है उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि भारती जन्ता पार्टी में 75 साल की उम्र होती है जब कोई भी राजनिता रिटार्ड हो जाता है लेकिन सरत पवार 83 के हो चुके हैं कब वो पार्टी से अलग होंगे या मार्ग दर्शक ग्रूप में आएंगे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं कि पार्टी को कब वो चोड़ेंगा और नए लोगों की तर JAM मिलेगी इसी की साथ उन्होंने ये भी कहा कि पार्टी अब राश्टी नहीं रह चुकी है बलकि राज यस्तर की पार्टी है ऐसे में पार्टी को कैसे आगे ले जाए जा यह तमाम सारी चुनोतिया हैं जिसके बारे में खुद उनके जो अग्रज है यह शरत पवार हैं वो सोचने की कोशिस नहीं कर रहा है और कहीं कुछ लोगों के फेर में वो लगातार फसे हुए हैं जबकि शरत पवार की तरफ से स्पीज दी गई उसमें अजित पवार को खोटा सिक्का कहा गया और साथी साथ ये भी कहा गया कि किस तरह से वो ऐसे धड़े के साथ चले गए हैं जिस धड़े का एंसे पी लगातार विरोत करती रही है और खास करके शुषणा को जो सरत पवार ने असली हिंदू बताया और कहा कि ये हिंदूों को जोड़ने वाली पार्टी है जबकि भारती जनता पार्टी तोड़ने वाली पार्टी है तो आरोग प्रत्यारों बहुत हुए लेकिन सरत पवार के पास 14 से ज़्यादा विधायक नहीं पहुचे हैं तो ऐसे में पूरी की पूरी संभावना है कि इलेक्शन कमिशन में जो दोनों पार्टियों के तरफ से दावा किया गया है कि असली एंसीपी कौन इसका फैसला निशीत तोर पे इलेक्शन कमिशन में होगा लेकिन जादा संख्या बल जो है वो कहीं ने कहीं एंसीपी के अजित पवार के धड़े के साथ दिखाई दे र यादवा स्थली जेवी स्थिती नसीपी ने क्या पहुचाड़े से पन खेर वाद करवीशे राज्यना समाचार नी चूटनी वखते जारे विधान सबानी चूटनी हती 2022 मा भारतिये जनता पार्टी ये वचन आपिवातु के लोकों ने सारवार मा कोई तकलिफ न पड़े त प्रवक्ता मंत्री रिशिकेश पटेलनों आबाबते एज हुगा अबाजू शक्ति पीट बहुचराजी के जयां मा शक्तिनों डाबो हाथ पड़े वतो जैरे भगवान शिव एमना जैरे सकल्प ने लईने एमना सकलेटन ने लईने एमना लईने जैरे खभाव पर फरी रहा आता एवखते हवे ये शक्ति पीट वर्षो पची एक नव शिखरपण उल्चू करवा मा आउशे वाउचलाजी मंदीर परिसरनू नवीनी करण करवा मा आउशे आ शक्ति पीट हवे वधू दिव्विमान आवनारा वर्षो नी अंदर देखाशे केवे रिते शू करवा मा आउशे जानिये प्रवक्तामंत्री रिषिकेश पटेले कोईल बेरिंग क्यापेसिटी जमिन निक शमता वजवजन सहन करवानी एनो टेश्ट करवा मा आउशे एनो टेश्ट करता एसबीसी उच्छी मालूम पड़ता मा बउच्रा जिना अननन्य भगतो त्या वर्षो थी त्या बाबरीनों प्रसंग होए कूल देवी होए दर्श अनने आवता लुको माटे खोब सरस आने खोब इत्यासिक निड़े लेवा माँवेशे आजे इको तेर फूटनी जग्याई गुजराती राज्य सभानी सीटो खाली थता हिया चूटनी आवी रही छे अने चूटनी ने लईने आम तो भले 156 दारा सब्योंनू संख्या बल होई वूतकाल मां क्यारे न जोयू होई एओ कमाल एओ करिश्म आवकतनी चुटनी मां भारतİय जंता पार्टी एकरी बतावे बधाज रैकोर्ड तोड़ी नाक्याचे पन तेम चता भारतीय जंता पार्टी कोई पन प्रकारनी कचा शोडवा नतीमांगती अधिया ज़न्ता पार्टी निया स्ट्राटेजी रही छे के भले संख्याबल मजबूत होई पन तेम छता पन तयारी ओपन एटलीज मजबूत होवी जोई अने आ राजे सभानी चुटनी लेलाईने एटलीज मजबूत तयारी ओ भाजप अत्यार्थी करी रहुशे के विर इ देनेश अनावाडिया आ त्रण बैठको जे खाली थाई शे आ त्रण बैठको माटरी नी चुटनी आगामी 26 जुलाईना रोज योजावानी शे ए पहला तेर तारीके उमेदवारी पत्र भरवानी छेली तारीक शे ने उमेदवारों नाम नी प्रक्रिया माटे पन दिल्ल सब्यों तैयार रेवा माटे नी सुचना आलकतरे रिती मुखिक आपफ़ाम आविशन एटला माटेज आगामी 26 तारीक सुधी एटले के चुन्टनी प्रक्रिया पूरी न थाए त्या सुधी धारा सब्यों गुजरात सिवाई कोई मोटा प्रवास आयो जनो बाहार जवान न करे जेथी करीर ने चुन्टनी समय परत ना आविशे के एनने द्यानमा राखी तमने गुजरात माज रेवा माटे सुचना आपवाम आविशे आ सामाने रूटीन प्रक्रिया एक प्रकारे गणवाम आविशे केंद्रिया पार्लामेंटरी बोडनी बैठक मापन गुजरात ना नेताओ जशे ए पहला गुजरात मापन प्रदेश पार्लामेंटरी बोडनी बैठक माडशे जिन ये अंदर उमेद्वारों नामों पर चर्चा ने मन्थन करी है नामों केंद्र ने मूखली आपवा जे बार अथो तो तेर तारीकेव पुतानू उमेद्वारी पत्र बर्षे भाजप संख्या बढ़ना आधारे त्रण त्रण बैठाको पर वगर चुंटले जीते ए प्रकारनी स्थिती हाल गुजरातमा देखाई रहीशे। 1200 रूपिय किलो खावू तो खावू शू सवाल ए उभो थाई गयोशे ने आब धावच्चे गुरूहीनिय तो ठीक चे साई भल भलाना त्यारे बजेट खोरवाई गया से 800 रूपियाना मर्चाने बसो साहीट रूपियानों आदू कोने पोसाई 1500 रूपियाना टामेटा खाता पहला जीव बलीने राग थाई जाई ए पकाहातमा पकडवा खरीदवा एरी पर तो वाद दूर रही गयाने एमा पन कोथमीर दरेक शाकनी अंदर वपराती होई पन 1500 रूपियानी जारे कोथमीर होई तो एक खरीदता हाथ पन लांबो केवी रिते थाई स्वभावीक रिते सवाल जेने आब धाने लहीने हमे राजकारण पन गर्माई रहूचे लोको नी पन प्रतिक्रियाव आवी रही छेवी परिस्थिती माथी लोको पसार थे रहा हाचे आ काल जाल मौगवारी नी अंदर करणके शाक सस्ता थावा जोई ए सीजन मा मौगा थे रहाचे गयतरी बास तेदी जानी है इटला वदी गाया चे कि ग्रुहिणियों नुझे बजेट खोरवाई गयुशे जे कोत्मी रोज बरोज आपने कोई पन शाक के कई पन वस्तू मा वापरता होये चे ते कोत्मी ना भाव 117 रुपय पहुशी गया चे मरचा ने आदून भाव के जे सवार्ती जादूनी आपने जरूर परती होये चे सवारे चानी चुसकी मा जे आदूनो वप्राश ततो होये चे ते आदून भाव 800 रुपय पहुशी गया चे एटले आज भाव बदारों छे ते ग्रुहिणियों नूँचे बजेट छे ते खोरवी रहुशे बिलकोल ग्रुहिणियों तो ठीक छे भल भलानू बजेट खोरवाई रहुशे अवे जोवानूँशे के क्या सुधी आमा ती पसार थवानूँशे के पसे आमाज टेवाई जवानूँशे खेर आउनारों समय बताऊशे आवक वधारवानी जे टुक मा एटलू नक्की करी लेवानूशे मौंगवारी तो एनी जाते वत्तित जवानी जे जो बेचेड़ा बेगा करवा होय तो अब धावच्चे कोट मा एक दाखल करवा मा आवी छे पिटीशन के जैमा गीरना जंगल नी अंदर वन्य जीवो पर तोलाता जोखम नी बात करवा मा आवी छे शूँचे कश्यप पासे दी जानिये धाएक कोट मा जे अरजी करवा मा आवी छे तेमा चार मुद्दा नूपोर टाकवा मा आवी छे जैमा साथी पहलो मुद्द जे मा सार्दी णूगा धांगल नही कर आवी बीजी बावा ते के खवा मा आवी ज़े क〜 गेरकाई देशर बांदकाम त्यां पन थायरे आछे लोको आयां थी फरवा जे रे आछे टूरिजम प्लेस तरीके गीर डेवलोप थायरे आजे अन्ने त्यां आसपास लोको होटेल अन्ने रिसोर्ट बनावी रे आछे एसीवाई ना पना बांदकामों तेया थे रहे आछे आसाथे जब नियत करेलो विज वोल्ट छे तेज आपो जुए तेना धिवदर ना आपो जुए ने चोथी बाबत एक एक एहवा मावी छे के जे रीते रक्षण थाउ जुए ते रीते रक्षण थतु नती आम अलग-अ चार मुद्दा छे ते टाकवा मावी आछे ने आगामी सत्याविस्तारीके हाई कोट आमुद्दे वदू सुनावनी हाथ दर्शे परन्तु खुब गंबिर बाबत आ कही शकाया ने तना कारणेज एक व्यक्ति द्वारा पीटिशन छे ते दाखल करौ मावी छे ने जे मु